नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ कुछ प्रेरक विचार साजा करना चाहता हूँ, जो आपके दिन की शुरुआत अच्छी प्रोडक्टिव तरीके से करने में मदद करेंगे. याद रखें कि आपका दिन के प्रती द्रिष्टिकोण और मानसिक्ता ही परिणाम को आकार देती है. अपने दिन की शुरुआत एक सकारात्मक पुष्टी के साथ करें, अपने आप से कहें कि आप महान चीजे हासिल करने में सक्षम हैं. अपने अबिलिटीज पर विश्वास करें और अपने लिए स्पष्ट लक्षे निर्धारित करें. चुनौतियों को अफसरों के रूप में देखें और उनसे सीखें. अपने लक्षियों की ओर हर दिन छोटे छोटे कदम उठाएं और अपनी प्रगती का जश्न मनाएं. अपनी दैनिक दिन चर्या में फोकस्ट और डिसिप्लेन रहें और अपने टास्क्स को प्रायोरिटाइज करें. अपने आस पास पॉजिटिव और सपॉर्टिव लोगों को रखें, जो आपको इंस्पायर और इंकरिज करते हैं. याद रखें कि सफलता उन लोगों को मिलती है जो कड़ी मेहनत करते हैं और कभी हार नहीं मानते. सुबह के समय अपने ब्लेसिंग्स पर रिफ्लेक्ट करें और जो कुछ आपके पास है उसके लिए ग्राटिटूड व्यक्त करें. बाधाओं के सामने भी ऑप्टिमिस्टिक रहें और विश्वास रखें कि आप उनको आसानी से पार कर सकते हैं. अपनी सफलता को विजुलाइज करें और अपने आपको अपने लक्षे को प्राप्त करते हुए देखें. अपने सपनों के प्रती कमिटेड रहें और फियर या डाउट को अपने पीछे आने ना दें. अपने आप पर फेट रखें और ट्रस्ट करें कि यूनिवर्स आपके पूर्ण पटेंशल को प्राप्त करने में आपकी मदद कर रहा है फेलियर को सफलता की ओर एक स्टेपिंग स्टोन के रूप में देखें और अपनी मिस्टेक से सीखें पॉजिटिव आफिमेशन्स और इंस्पिरेशनल कोट से सराउंड़ेड रहकर मोटिवेटेड रहें एक ऐसी मौनिंग रूटीन बनाए जो आपको एनरजाइज करें और आने वाली चैलेंजिस के लिए तयार करें अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ का ध्यान रखें क्योंकि वे दोनु ही आपकी सफलता के लिए महत्वपूर्ण है अपने शरीर को नुट्रिशिस फूर्ट से पोशित करें और रेगिलर एक्सरसाइज करें ताकि पॉजिटिव माइंड सेट बना रहें प्रत्य एक दिन ग्राटिटूड और पॉजिटिव माइंड सेट के साथ शुरू करें और देखें कि यह आपके जीवन को कैसे ट्रांसफॉर्म करता है अपने आप पर और अपनी अबिलिटीज पर विश्वास करें क्योंकि आप ग्रेटनिस को प्राप्ट करने में सक्षम है रिस्क्स ले और अपने कमफोर्ट जोन से बाहर निकले क्योंकि यही पर ट्रू ग्रोथ होती है अपने गोल्स को प्राप्त करने में consistent और persistent रहे, भले ही आपको setbacks और obstacles का सामना करना पड़े Setbacks temporary होते हैं, उनसे सीखें, grow करें और आगे बढ़ते रहे Negative thoughts और energy पर अपना समय बर्बाद ना करें, positive चीजों पर ध्यान दे और जो कुछ आप control कर सकते हैं, उस पर ध्यान दे अपने goals को प्राप्त करने की प्रक्रिया में joy प्राप्त करें और small victories का जश्न मनाए हर नया दिन एक fresh start है, एक नया अवसर है अपने सपनों की और progress करने का अपने purpose और impact को याद रखते हुए motivated रहें Difficult situations का सामना करते हुए, याद रखें की, आपके पास उनसे पार जाने की strength और resilience है एक supportive community से surrounded रहें जो आपके values को साजा करती है और आपको अपने best self बनने के लिए inspire करती है दूसरों की achievements और success stories से inspiration ले और उनसे motivated हो जाएए अपने actions की responsibility ले और personal growth को एक lifelong journey के रूप में देखें positive thinking की power पर विश्वास करें और इसे सफलता की और mark दर्शन करने दे अपने goals पर focus रहें और distractions को अपने रास्ते में आने ना दे मदद मांगने से ना डरे और उन mentors से guidance लें जो इस path पर पहले से ही चल चुके है याद रखें कि हर सुबह अपने story को rewrite करने और अपने desired life को create करने का एक मौका है अगर आपको ये motivational वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे अपने दोस्तों के साथ share करें इस वीडियो को like करे, channel को subscribe करे अगर आप ऐसे ही content रोजाना पाना चाहते है तो हमारी website को widget करे और हमारे newsletter को subscribe करे देखने के लिए धन्यवाद